वैश्विक महामारी कोरोना से बचाव के लिए पूरे विश्व भर में मेडिकल सैनिटाइजर का प्रयोग किया जा रहा है। इन नियमों को लेकर भारत सरकार भी अब गंभीर दिखाई देने लगी है। इसी के चलते देश में मंदिर खुलने के साथ ही सरकार ने गाइडलाइन जारी की। इसमें मेडिकल सैनिटाइजर को आवश्यक किया गया था। इसके बाद मेडिकल सैनिटाइजर में अल्कोहल होने के चलते मंदिर में इसके प्रयोग पर पाबंदी लगाने के लिए काफी दिनों से चर्चा चल रही थी। इसी बीच आयुर्वेदिक सैनिटाइजर का विकल्प खोज निकाला है। जी हां, राजधानी स्थित आर्ष संस्कृत दिग्दर्शन संस्थान के आयुर्वेदिक सैनिटाइजर बनाया गया है, जिसका राजधानी के लगभग सभी मंदिरों में प्रयोग किया जा रहा है।
वैश्विक महामारी कोरोना को लेकर WHO ने सैनिटाइजर को एक उपयोगी चीज बताया हुआ था, जिसका उपयोग लगातार पूरे देश क्या पूरे विश्व में लोग कर रहे हैं। हालाँकि मंदिरों में कोरोना वायरस से बचाव के लिए जो अल्कोहल युक्त सैनिटाइजर था उसका उपयोग किया जा रहा था, जिसको लेकर कई प्रश्न उठते दिखाई दे रहे थे, क्योंकि मंदिर में अल्कोहल का उपयोग कहीं ना कहीं एक सवाल खड़ा कर रहा था। इसको लेकर Rajasthan में कई संस्थाएँ, कई प्रबंधन सामने आए जिन्होंने कई आयुर्वेदिक जो सैनिटाइजर थे उनको बनाने की एक विधि निकाली थी। इसको लेकर हम चौड़ा रास्ता स्थित द्वारकाधीश मंदिर में हैं, जहां पर हम बातचीत करेंगे कि किस तरह से ये जो सैनिटाइजर है इसको बनाया जा रहा है और क्या कुछ इसकी उपयोगिता आप मानते हैं। मैं आपसे जानना चाहता हूँ किस तरह से सैनिटाइजर को बनाया जा रहा है और कैसे ये उस सैनिटाइजर की बराबरी कर रहा है।
ये सैनिटाइजर पहले तो हम लोग गर्म पानी करते हैं, उसके बाद हम लोग कपूर, नीम, नीम तुलसा जी, फटकरी, लौंग और हल्दी वगैरह सब चीज़ें हम डालते हैं। उसके बाद हम लोग बनाते हैं। ये एक्चुअली में ये बेटर ये है कि अल्कोहल वाला चाहिए आपको लॉन्ग टाइम आप यूज़ करते हो तो वो केमिकल युक्त होता है, तो आपकी स्किन को हार्मफुल होता है, वो ड्राई हो जाती है, स्किन कैंसर भी हो जा सकता है। तो ये अल्कोहल, सबसे बड़ी बात तो कि मंदिर के अंदर अल्कोहल नहीं आना चाहिए, और दूसरी बात कि आपकी स्किन को नुकसान भी नहीं हो, ये दोनों तरफ से फ़ायदेमंद है। इसीलिए हम लोगों ने सोचा कि चलो हम क्यों ना हम अल्कोहल विदाउट अल्कोहल अब बनाए। तो हम लोगों ने इसके बाद हम लोगों ने वैद्यों से संपर्क किया, पांडे जी से संपर्क किया और फिर हम लोगों ने ये शुरू किया। उनके अभियान में हम लोग ये कर रहे हैं।
आर्ष संस्कृत दिग्दर्शक संस्थान के अध्यक्ष विजय शंकर पांडे जी हैं। सर, किस तरह से इसका उपयोग आप मानेंगे कि मंदिरों में सैनिटाइजर में जो अल्कोहल युक्त यूज हो रहा था उसको लेकर एक बड़ा प्रश्न था, क्या कुछ इस तरह?
हमने लॉकडाउन चलते हुए मंदिरों को भोजन सामग्री किट भोग के भेंट किए थे। उसके साथ हमने ये आयुर्वेदिक सैनिटाइजर और उसके साथ मास्क भी वितरण किए थे। जब हमको अनुभव हुआ, वैद्यों से हमने जानकारी मांगी। हमारे यहाँ देश में कहा जाता है केवल फिटकरी का पानी होता है, उससे हाथ धो लो तो वो सैनिटाइजर कहलाएगा। उसके अलावा एक होता है जो त्रिफला होता है, त्रिफला को आप गर्म करके और उस पानी से हाथ धो लें तो भी आपका सैनिटाइजर मान्य है।
हमने इसके अनेकों वैद्यों से जानकारी लेने पश्चात इसका ये निर्णय लिया गया कि इसमें लौंग, कपूर जो अभी आपने बताया, ये सब चीज़ें गर्म पानी करके खूब उठाया जाता है। उसके अंदर ये नीम का पत, नीम के पेड़ के पत्ते, तुलसी के पत्ते, सारी चीज़ें मिश्रण करके और इसे बनाया जाता है। इसका हमने एक प्रचार अभियान चलाया था, उसमें बहुत तेज़ी से चला और मंदिरों ने इसको माना। अब हमारे हमने सरकार की अपेक्षा करते हैं कि सरकार इसकी ओर थोड़ा ध्यान दे। दूसरी चीज़ आपको एक जानकारी देना चाहूँगा, पश्चिम देशों के अंदर पानी और मौसम का परिवर्तन होता है, बार बार पानी इस्तेमाल नहीं कर सकते, इसलिए वहाँ अल्कोहल का इस्तेमाल होता है। यहाँ ऐसा कोई अभाव नहीं है, पानी की कोई कमी नहीं है, तो इसलिए यहाँ बिना अल्कोहल के भी ये सैनिटाइज़र हो सकता है जो हर्बल के नाम से अपना तैयार किया जा रहा है। हमने अभी कल परसों कहीं देखा था, बाबा रामदेव भी तैयार कर रहे हैं, सभी लोग कर रहे हैं, लेकिन हम इसमें अभी ये चाह रहे हैं कि इसको ऑथेंटिक करें, कैसे करें, सरकार थोड़ा हमारा सपोर्ट करे और Rajasthan के हर मंदिर में हो। Jaipur में हमने अब तक सौ मंदिरों को दे चुके हैं। इसकी विधि भांकरोटा में साईं बाबा मंदिर में बना के वो अपना इस्तेमाल कर रहे हैं, बांसवाड़ा के अंदर परशुराम मंदिर में कर रहे हैं, इधर हमारे सुरेश जी गौड़ हैं सुमेरपुर में, वहाँ पे मंदिरों को दिया जा रहा है। ये सब लोग हमारी संस्था से जुड़ करके और सब अपने अपने प्रचार प्रसार के माध्यम कर रहे हैं कि जिससे जनता को ये समझ आए कि ज़रूरी नहीं है हमें ये अल्कोहल वाला ही लेना है। इसके बाद दूसरी चीज़ ये है, जैसे मंदिर वाले इस्तेमाल करेंगे तो मंदिर वाले इसको इस्तेमाल भी कर सकते हैं, इससे भी करके, और साबुन और जो होता है लिक्विड वो रख के उससे भी हाथ धो लेंगे तो सैनिटाइजर है। हमारे ये दिमाग में जब आई थी, जब इन डॉक्टरों ने ये कहना शुरू किया कि बार बार अल्कोहल के सैनिटाइजर्स को हाथ लगाने से स्क्रीन पे फ़र्क पड़ेगा, तो हमने ये चाहा था भाई कोई स्क्रीन पे फ़र्क नहीं हो, शारीरिक परेशानी नहीं हो और मंदिरों की एक गरिमा बनी रहे जिसमें हमको अल्कोहल इस्तेमाल नहीं करना पड़े। इस आधार को लेते हुए हम लोगों ने ये तैयार किया।
बिल्कुल, कहीं ना कहीं मंदिरों की जो भावना है, श्रद्धालुओं की जो धार्मिक भावना है, उसको आहत ना हो, इसको लेकर इस सैनिटाइजर को तैयार किया जा रहा है, जिसको छोटी काशी के लगभग सभी मंदिरों में उपयोग भी किया जा रहा है। मैं कैमरा पर्सन रामकिशन सैनी के साथ Rishabh Pandey, A1TV news, Jaipur.